Hi everyone, welcome back to my channel. Friends, आज मैं bache hue chawal से एक ऐसी recipe शेयर कर रही हूँ जो हो सकता है कि आपके लिए यूज़फुल हो। यानी कि अभी जो हालात है उसके हिसाब से हमें तो कोई भी चीज़ को वेस्ट नहीं करना है, तो इसीलिए मैंने सोचा ये recipe आपसे शेयर करूँगी। तो यहाँ पर ये एक कटोरी बचा हुआ चावल है, तो इससे पहले हम पीस लेते हैं मिक्सी में। थोड़ा सा पानी ऐड करना है एक कप और इसे हमें बारीक पीस लेना है। तो यहाँ पर देखिए इसे मैंने अच्छे से पीस लिया है और इसे एक बोल में हम ट्रांसफ़र कर लेंगे। इसके बाद जो जार में लगा हुआ है बैटर चावल का, उसे भी पानी डाल के मैंने इस तरह से निकाल लिया है। इसे अब पहले मिक्स करते हैं ऐसे ही और देखते हैं कि ये कितना गाढ़ा है। तो इसमें थोड़ा सा पानी और चाहिए अभी, तो हाफ कप वाटर मैंने और ऐड कर दिया है। इसमें आप थोड़ी सी वेजीज ऐड कर देना है। तो यहाँ पर मैंने टू टेबल स्पून टमाटर, शिमला मिर्च और प्याज लिए जिसे बारीक कट कर लिया था। एक हरी मिर्च कट करके ऐड कर देना है। Half teaspoon red chilli flakes, one teaspoon हम इसमें मैगी मसाला ऐड करेंगे जो मसाला मैजिक होता है, तो इससे इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। हाफ टी स्पून सॉल्ट ऐड कर देना है। वन टीस्पून में इसमें बेसन बेसन मैंने इसमें क्यों ऐड किया है आगे बताती हूँ आपको। तो इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। मिक्स करने के बाद कुछ बैटर इस तरह से आप देख सकते हो। तो अब चलते हैं आगे के प्रोसेस में। यहाँ पर मैंने तवा गरम कर लिया है। हाफ टी स्पून ऑयल ऐड करके उसे स्प्रेड कर देना है और गैस का फ्लेम लो कर देना है बिल्कुल। अब बैटर को एक मरतबा चलाएंगे हम और वन टेबल स्पून बैटर इस तरह से इस पर हम स्प्रेड कर देंगे। तो हम बैटर को इसी तरह से स्प्रेड करेंगे और इसे एक जानिब दो से तीन मिनट के लिए कुक होने देंगे हम। जब ये एक जानिब अच्छे से कुक हो जाएगा तो बहुत ही आसानी से पलट जाएगा। तो देखिए आप इसका कलर देख सकते हो चेंज हो गया और ये बहुत आसानी से पलट रहा है। तो इसीलिए मैंने इसमें बेसन ऐड किया था ताकि आसानी से पलट जाए और इसमें टेस्ट भी आ जाए। अगर बेसन नहीं है तो आप इसमें वन टीस्पून
रवा ऐड कर सकते हो।
इस पर हम दो चार बूंद ऑयल और ऐड करेंगे ताकि नीचे से भी अच्छे से कुक हो जाए। और दूसरी जानिब कुक होने के लिए ज़्यादा टाइम नहीं लगता, एक से डेढ़ मिनट में ये कुक हो जाता है। और यहाँ पर देखिए मैं आपको बताती हूँ, ये बिल्कुल अच्छे से दोनों जानिब से फ्राई हो चुका है, कुक हो चुका है। तो इसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं और बाकी के सारे भी हम सेम इसी तरह से फ्राई कर लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने सारे पैनकेक फ्राई कर लिए हैं और इसे टोमेटो सॉस के साथ सर्व किया। और आप देख सकते हो कितना क्रिस्पी है, ऊपर से दिख रहा है, बहुत ही यमी है। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी recipe आपको कमेंट करके ज़रूर बताइए और अगर recipe पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट करना ना भूलें। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो देखने के लिए thank you so much.